Hello my friends, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम लिखने वाले हैं आजादी का अमृत महोत्सव पर 350 शब्दों में निबंध। तो ज्यादा समय ना लेते हुए दोस्तों, चलिए लिखना शुरू करते हैं। निबंध आजादी का अमृत महोत्सव। सबसे पहले हम लिखेंगे परिचय। भारत में हर 25 साल में आजादी का अमृत महोत्सव मनाया जाता है ताकि हमारी आज की पीढ़ी जान सके कि भारत देश को अंग्रेजों से आज़ादी हासिल करने में कितने संघर्षों और कठिनाइयों का सामना करना पड़ा था। हमारा भारत देश अंग्रेजों की गुलामी से 15 अगस्त 1947 को आज़ाद हुआ था। 15 अगस्त 2022 को भारत की स्वतंत्रता का 75वां वर्ष पूरा हो जाएगा। उसके बाद हम लिखेंगे आजादी का अमृत महोत्सव कब शुरू हुआ। आजादी का अमृत महोत्सव का उद्घाटन भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने 12 मार्च 2021 को साबरमती आश्रम अहमदाबाद से दांडी मार्च को हरी झंडी दिखाकर किया था। इस दिन ही महात्मा गांधी जी ने नमक सत्याग्रह की शुरुआत की थी। उसके बाद हम लिखेंगे आजादी का अमृत महोत्सव कब तक मनाया जाएगा। आजादी का अमृत महोत्सव 15 अगस्त 2023 तक मनाया जाएगा। उसके बाद हम लिखेंगे आजादी का अमृत महोत्सव मनाने का उद्देश्य क्या है। आजादी का अमृत महोत्सव भारत सरकार की एक पहल है और यह इसलिए मनाया जाता है ताकि भारत के नागरिकों को भारत के गौरवशाली इतिहास और उपलब्धियों को स्मरण कराया जा सके और उनमें भारत देश के प्रति देशभक्ति की भावना पैदा कर सके। इस महोत्सव के माध्यम से आज की पीढ़ी को यह भी बताना है कि कैसे भारत देश को अंग्रेजों से कई वर्षों के संघर्षों के बाद आजादी मिली थी। भारत को आजाद कराने में किन किन क्रांतिकारियों का योगदान था और अंग्रेजों से आजादी के बाद अब तक भारत देश ने क्या-क्या उपलब्धियां हासिल की है। उसके बाद हम लिखेंगे आजादी का अमृत महोत्सव के कार्यक्रम। आजादी का अमृत महोत्सव एक राष्ट्रीय महोत्सव है। यह महोत्सव 75 सप्ताह तक मनाया जाएगा। इस महोत्सव को सभी सरकारी संस्थान में बहुत धूमधाम से मनाया जाता है और इस महोत्सव को मनाने के लिए राजनीतिक पार्टियां अपनी रैलियां भी निकालती है।
ताकि लोगों को आज़ादी का महत्व बताया जा सके। स्कूलों में भी सांस्कृतिक कार्यक्रम कराए जाते हैं, जहां स्कूल के छात्रों को भारत की आज़ादी के संघर्ष की कहानियां बताई जाती है। उसके बाद हम लिखेंगे निष्कर्ष। भारत का इतिहास अति प्राचीन और अति विशाल है। भारत का अपना एक गौरवशाली इतिहास रहा है। आजादी का अमृत महोत्सव के माध्यम से आज की पीढ़ी को यह बताना है कि कैसे अंग्रेजों की गुलामी से भारत आजाद हुआ। इसलिए भारत के हर एक नागरिक को आजादी के अमृत महोत्सव में भाग लेना चाहिए। दोस्तों, अगर यह निबंध आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।